बल्रामपूर सुहेल देव वनिजीव अभ्यारन के बरहवा रेंज में मादा तेंदुए के पकड़े जाने के बाद वनविभाग की टीम ने अब नर तेंदुए की तलाश शुरू करती है मादा तेंदुए को कानपूर चिरिया घर भेजा जाएगा शुकरवार को टीम ने तेंदुए छिपे होने की संभावित ठिकानों पर जाकर निगराने की देरशाम हाईजेनिक ड्रोन कैमरा उड़ा कर तेंदुए का लोकेशन पता करने का प्रयास शुरू किया गया सेफटी ट्रेक्टर वामचान पर बैठ कर नर तेंदुए को भी जाल में फसानी की यूजना बनाए गई है तराई छेतर में तेंदुए का खौफ कम नहीं हो रहा है डेर महा के बीच आदा दरजन बच्चे तेंदुए का शिकार बन चुके हैं और डरदनाक दरजन भर दिराश्रित मवेशी शिकार बन चुके हैं हाला कि मादा तेंदुए के पकड़े जाने के बाद लोगों के मन से खौफ कम हुआ है लेकिन वे पूरी तरह से सतर्क है मादा के साथ साथ नर्तेंदुए भी देखे जाने की बात कई बार सामने आई है नर्तेंदुए को पकड़ने के लिए अभी कई टीमे काम कर रही है डी एफो डॉक्टर एम सोमरन के मताबक 11 पिंजरे वा 25 कैमरे लगे है इसके अतिरिक्त हाईजेनिक ड्रोन कैमरे की मदद से नर्तेंदुए की लोकेशन ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है अब वन्युवा का टीम फूरा उसको सपोर्ट बीकिया डे टूडे बेसिस पे हम उसको मुमंड का मानिटर भी किया उसको पिंजरा लगाया चामरे ट्राप लगाया सीसी टीवी लगाया इसके लाइव बैट क्यारा बिंजरा में अलावा लाइव भी रखा है कल रात उसमें लाइब एट में आज सुबह एली मौनिंग में तेंदुवा ने हमला किया वह सीसी टीवी में भी हमको देखा है सो रियल टाइम में तो डाक्टर का टीम था फिर वन्युवा का टीम पूरा टीम था उदर तुरन उसके जाके ट्रैंक्लेज करके पकड़ा कि इसकी बार में हम चीफ लिवरन साथ को अभी सूचित किया सो उदर से परमिशन आएंगे कहां बेजना है उसके बाते होगा अभी तिंदुवा स्वस्थे उसको भी ट्रीक्मेंट डाक्साब में लालनगर के पास बिलवा है लालनगर बिलवा दरंपूर के बीच में इसको मुवमेंट लगा था तो उसी एरिया में हमारा फोगस भी था तो यह बेलवा में पक्राइब इसके उम्र कितनी होगी लगबक पांच वर्श होगा फुली में चूड है जिन्नार है सब्सक्राइब यह माधार देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर